कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल हो गए। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो है छोटे बेबी का जो न्यू बेबी होता है बिल्कुल उसके लिए जो है नैपकिन नैपकिन कैसे बनाया उसके लिए वो बताने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने देखिए एक कपड़ा लिया हुआ वाइट कलर का और जिसकी देखिए चौड़ाई तो कम से कम बारह इंच है, ये देखिए, और लंबाई में बहुत सारा है। इसमें हमने क्या करना सबसे पहले ये देखिए इस तरह से, ये देखिए यहाँ से बिल्कुल, ये देखिए बिल्कुल बराबर लिया हुआ है। इस तरह से इसे टेढ़ा करके जिस तरह से लंगोट की कटिंग करते हैं उस तरह से इसे डबल लहर में कटिंग करनी है। यहाँ से बिल्कुल बराबर है, बस यहाँ से इस तरह से। बेबी अगर हेल्थी है तो इसके लिए देखिए आप यहाँ पर यहाँ से दे सकते हैं टेढ़ा जो है सोलह इंच है, काफ़ी है। अगर थोड़ा नॉर्मल बिल्कुल कमज़ोर है तो उससे कम भी ले सकते हैं। ये आपने देखिए बिल्कुल इजी तरीके से हमने इसकी कटिंग कर दी। अब हमने इसमें जो है डोरी निकालनी है। डोरी आप कितने आइडिया से देखिए हम कितने निकालेंगे इसमें, चौड़ाई में जो है दो इंच लेंगे और लंबाई में देखिए ग्यारह इंच है तो ये इस ग्यारह इंच कटिंग कर देंगे इसकी, इस तरह से कपड़े की। और इस इस तरह से यहाँ से भी इसकी कटिंग कर देंगे। काफ़ी है इतनी जो डोरी हमारे हमारे पास दोनों साइड जो लगेगी इस तरह से। आप देख सकते हैं छः इंच है और दो इंच हमने चौड़ाई में ली। इस तरह से हम इन्हें यहाँ से सिलाई करेंगे इसमें। और हमने एक जो इसमें डो, डोरी जो इसमें तीसरी और लेनी है जो कम से कम ये देखिए तीन इंच लेनी है चौड़ाई में। और यहाँ से भी आप जितनी दो इंच लिए मैंने इस तरह से इसकी कटिंग कर दी है। सबसे पहले इसको इस तरह से यहाँ से स्टिच करना है और इसको इन दोनों को भी स्टिच करना है। उसके बाद हमने इसमें इसे ऐड करना है। ओके, आप देख सकते हैं हमने डोरी जो स्टिच कर दी है। अब आप इसे जो है जूड़ा पिन किसी भी चीज़ की सहायता से जो है इस तरह से इन्हें सीधा करेंगे या सुई की सहायता से भी आप इन्हें सीधा कर सकते हैं इस तरह से। ये देखिए इसको भी हम इसी तरह से सीधा करेंगे। इन डोरियों में जो दो डोरी है इनमें हम फूल भी बनाएंगे तो किस तरह से ये देखिए दो दो इंच का जो चारों तरफ से कपड़ा लेंगे और उसकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए दो इंच का इस तरह से इस तरह से फोल्ड करेंगे और ये देखिए इस तरह से इसकी कटिंग कर देंगे और ये हमारे दो फूल बन जाएंगे। ये देखिए इस तरह से दूसरा भी अब इसी तरह से इसकी ये देखिए सेम कटिंग करेंगे। अब किस तरह से ऐड करेंगे, ये देखिए ये हमारी यहाँ से इस तरह से इसे रखेंगे और इसमें सिलाई डालेंगे, इसके ऊपर से डबल सिलाई डालेंगे। ओके, कुछ इस तरह से हमारा ये फूल रेडी हो जाएगा और इस तरह से हम इसमें पलटी मारेंगे तो इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, जो ये हमारे पास नैपकिन है इसमें जो है ये वाली जो है इस तरह से इसमें ये देखिए ये हमारी अंदर सीधी साइड है, बाहर को उल्टी साइड है। ये देखिए इस तरह से इसको एक कोने में रखेंगे और इस तरह से इसमें ऊपर से सिलाई डालेंगे। ओके, आप देख सकते हैं इस कोने से जो हमने ये देखिए स्ट्रिप अंदर साइड डाली हुई है और यहाँ तक सिलाई डाल दी है। अब हमारे पास ये एक और कोना है तो इसमें हमने ये देखिए ये वाली स्ट्रिप बनाई हुई है जो इसे इस तरह से डबल करके जो है यहाँ पर ऐड करना है। इस तरह से अंदरली साइड को इसको रखना है और इसके ऊपर से जो इस तरह से इसके ऊपर से सिलाई डालनी है। ओके, इस तरह से यहाँ से देखिए हमने सिलाई डाल दी। अब यहाँ पर जो तीन इंच का जो हमने होल रखना है और फिर ये देखिए ये जो हमारी स्ट्रिप है इसे जो इस तरह से इसके अंदर डालकर ये देखिए इस कोने में भी हमने यहाँ तक सिलाई डालनी है और तीन इंच का इसमें डेढ़ या दो इंच जितना भी आप होल रख सकते रखना है। आप देख सकते हैं हमने जो पूरा जो है सारे में ये देखिए यहाँ से इस सिरे से सिलाई डालकर ये देखिए अंदर जो इनमें दो तीनों कोनों में जो है स्टिप डोरी डाल दी है और यहाँ पर एक छोटा सा होल रखा हुआ है जो कम से कम दो इंच का है। इसे हम इस तरह से अब यहाँ से इसमें पलटी मारेंगे और इस तरह से आप देखेंगे ये हमारा प्रिपेयर हो चुका है। ये देखिए बड़ा ही सुंदर बना हुआ है। आप इसके अंदर जो है ये देखिए अब जो यहाँ पर ये देखिए आप देख सकते हो जो होल था ऑलरेडी अपने आप ही बंद हो गया। ये देखिए यहाँ से है होल। ये देखिए अब हम इसके ऊपर से सिलाई डालेंगे पूरे में तो हमारा ये बिला बिल्कुल प्रिपेयर हो जाएगा। ओके, इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा जो है छोटे बेबी के लिए जो है ये तैयार हो चुका है। लंगोट भी बोलते हैं इसे अपनी भाषा में कई, और कई नैपकिन बोलते हैं, हम अपनी भाषा में इसे नैपकिन बोलते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.